हेला फ्रेंद्स वेलकम बेक टू मैं चैनल गाइज आज का गेम है मोनोपोली बीड गाइज इसका मोनोपोली डील कार्ड का वीडियो में अरडी बना चुकिया आप चाहिए तो हापे मेरे जो चैनल में हो आपे जाके चेक आप कर सकते हो उसका लिंक है नीचे डिस्क्रिप् अच्छे वह केल सकते है और यह गेम है हाँ चलिया हम पहले फ्राइबर जेखते हैं किसमें हम लोंगों को कार्ड किस तसे रसी वहंगे क्या क्या कार्स है मोनोपोली बीड गाइज इसमें पुरी डैक में आपको सिब दो और टाइप की आपको कार्ष मिलते हैं यहां पर आ करें अधर कर थे इसमें में एक सब्सक्तित हैं क्या है अम से लेकर five तक यहां पर आपको यहां कर शोचतनका मीं यहां पर उसको यहां पर वाइल काड यहां पर देख सकते हो कोई भी प्रापरडे यह करने कर के आप यहां तो फालना से और दो कार्ड उठा सकते हो तो इसका मतलब यह करके लुए पिल्स कार्ड ठीक है इस सभी गार्ड को वान टो थरी तीनों कार्ड को रोकने के लिए अपको एक कार्ड इसको नहीं खेलने के लिए कोल .... tip के लिए नाब कार्ड वह आप कार्ड कर सकते हो सुपोड किसी प्लेए नहीं डाला यहां और दूसरे कर होता है ईए ब्लू कार developed क्या होता है यह आपको होता है अपको ट्र dal उसमें अलग अश्माय पर मैं आपको में संसों किए है तो यहाँ पर कुछ करद इस इससे कि यह उसा है लिखात यानि कि इस सेट को कंप्लिट होने के विए आपको 2 ही काड लगेंगे यह 1 और यह हो गया 2 डेट में नहीं आपको 1 set complete हो गया तो इसी तरह कि अलगलग यहां पर नंबर से यह है pink पॉलमे 3 यानि कि इस set को complete होने के लिए आपको pink के 3 ही आपके लगेंगे इसी तरह के यह है blue के 2, 3 और सिर्फ एक ही card है जिसमें black color का card है इसमें आपको यह set complete करने के लिए total आपको 4 property के card लगेंगे same color लगेंगे ठीक है आपको game में करना कहा है आप जीतों के कैसे आपको 3 अलग अलग color की property के इस तरह से set जमान है for example यह है यह set complete हो गया है क्योंकि आपको 2 लिखा है इसे आपको सिर्फ 2 ही card रखना है 3 का आप देख सकते हैं 3 पिंक color यानि कि आपको pink color के 3 card होने चाहिए तो यह मेरे पास पिंक color के 3 card है that में यह set हो गया तो यह हो गया मेरा set तो हो गया मेरा यह 1, 2 set और लास्ट यह black वाला 4 4 का मतलब क्या है कि black color के 4 cards आपके पास होने चाहिए तब ही आपको पूरा यह set complete होगा ठीक है तो यह हो गया आपको set तो इस तरीके से आपको अलग-अलग color के 3 set game में जमा कर रहा है जिसका सबसे पहले इस 3 set जमा हो जाएता है वो game यह जीच जाएगा जैसे pink color के यहाँ पे आपको 3 card जमा करना है सबसे आपके पास में यह पे pink color का सिर्फ 2 ही card है और आपके हाथ में है यह wild card यह wild property card है तो आप यहाँ पे 2 और यह तीसरा यहाँ पे 3 card रखका आपको यह set complete हो जाएगा set complete करना क्यों जरूर है क्योंकि जब भी आप steel का card यूज करते हो यह steel card जिसका से मैंने आपको बताया तो कोई भी player steel card का गर action दालता है यहाँ पे discard file में तो जो set आगर आपको complete है तो वो set को still नहीं कर सकता है या फिर अगर आपको set incomplete भी है suppose मेरा यह 2 set जमाए और player नहीं हाँ पे डाल दिया steel और यह मेरा card वो still करना चाहता है तो अगर मेरे हाथ में knob का card है तो अब में यहाँ पे डाल दूँगे knob knob डलने से क्या होगा कि वो फिर मेरा card जो वो still नहीं कर पाएगा लेकिन अगर उसके हाथ में उसके हाथ में भी आगर knob का card है अगर उसके भी knob है तो वो knob का card डल सकता है knob के उपर knob डल सकता है और वो ultimately जो मेरा card है यह वाला pink वाला वो यहाँ पे steel कर लेगा ठीके तो यह हो गया कुछ cards के यहाँ पे details तो हमें एक चोटा से game play करते है guys ताकि game खेलना केसे आपको start केसे कर रहे है तभी आपको समझ में आ जाएगा यह card का details और हमें आपको बता होंगे कि अभी setup केसे करना game start कैसे होगा आपको यहाँ पे red card और यह blue card दोनों को अलग अलग शफल कर रहे है दोनों का mix नहीं करना यह दो डेक अलग अलग ही रहेंगे यह और यहाँ पे इसका आपको इस्ता से रखना है यह blue card के cards है और जो main card है हमारे ना वो आपको अच्छी तथी शफल करने के बाद में हर एक player को पांच-पांच card बाटेगे 1,2,3,4,5 guys अभी मुझे यह cards आये एक while card आया है और बाकी के जो चारों money card आया है यह player को क्या आया है यहाँ पे एक action card आया है और बाकी का अन्ना चारों money card आया है same मेरे जैसा ही लेकिन जो यह player है यह player को पूरे के पूरे यहाँ पे action कड़ा है money card नहीं आया है तो अगर game की starting में ही अगर आपको money card नहीं आता है तो आपको पांच-ो card discard करना है और यहाँ से आपको पांच card फिर से उठाना है यह सिर्सस्टार्टिंग में होगा है कि अब यह प्लेयर के पस में ऐसे कर आगे कि संद नहीं आये तो उसको स्टाटिंग में बोल जेना है कि म Oreo मुँड़ होगाा टन इसanging पार के जुट स्टाट क्यों में और इस शुलिप में तो कूए हम लोगग एक्शन अभी फिलाल तो मैं ये एक्षण ऍी 31 कर सकती हूँ कि मैं परोपर्टीञ तो यह वाइल्कारट का क्या करूँ तो उसकी बात करना क्या है कि यहां से ब्लू वाला अगर एक्षण है अकर एक्षण यूज करना हैं तो property यहां से उठाना है उसको face up करना है यह आ गया 4 तो जिसको भी यह black वाली property चाहिए तो यहां पर वो auction करेंगे bid करेंगे और तीनो player एक साथ में यहां पर क्या करेंगे पैसे लगाएंगे कि यह property को कितने मैं खरिदना चाहते सपोज मैं फिलाल इसको चार काट जमा करना है ना चार काट लगेंगे इसको set को commit करने के लिए तो मैं इसे लेना नहीं चाहती है तो मैं सिर्फ एक ही पैसा जाधा है तो इसका पैसा जाएगा डिस्कार्ड बे इसका पैसए यह बयार के मिरा पैसा मेरा पास वापस और यह जूप्रापर्टी यह वह यह प्लेयर को मिल जाएंगा यह चिमारिकव जाएगा अब यहाँ पे मेरा ट slate एजल कफिनिश अभी बार्य σταbaj को यह प्लेयर के तो यह प्लेयर के टाने तो यहां से एक कर उठाना है यह प्लेयर ने उठाया तो यह प्लेयर भी उठाएगा और मैं भी उठाऊंगे तीनों लोग उठाएंगे तो अभी में एक्शन के लिए बूल अभी यहां पर एक्शन कर खेल रहे हैं यहां पर डिसकर कर और यहांगे प्लस टू और हम यहां नहीं से यहां में टू हैंकि कर चुक है और अगर है यह क्न करें अगर चुक के हैं तो ज़रूर सकते अपके हात में जितने हैं बहर प्लाइद से हुआ शन इस लिगा सब्सक्रार में तो फटो नो चलनेived 240 नहीं और action नहीं खेलना है तो अभी हुआ पर last में क्या करना है प्रॉपर्टी को बीट करना हूं बिट करने से पहले जब वो यह प्लेयर बोल देगा कि अभी उसका action खतम अभी action यूज नहीं करना है तो यह property को face up करेंगे और सभी लोग ओ सभी लोग यहाँ पर वापस यह बिट करेंगे तो यह प्लेयर का टन है तो यह प्लेयर यहाँ पर पैसा लगाएगा 123 बोलेगा जादा क्यों लगा है तो यह जो six लागा जिसमें जादा बोली लगा उसका पैसा discard मेरा पैसा मेरे पास और यह property मिल गई यह फ्लेयर को तो अभी यह प्लेयर के पास में ब्लैक करकी तीन प्रॉपटी जमों हो गई है वाइन टो फॉत्री तो आप ट्रायक और आप मनी लगाना वह बात अच्छी है कि आपको प्रॉपटी खरिदने के लिए मनी आपको लगाना पड़ेगा लेकिन पूरे पैसे जो है यहां प्लस टू है तो यहां से डिसकार पे से दो कार उठाएंगा और यहां से दो कार उठाएंगा और पहले इसने यहां पे दाला है प्लस टू अब उसके बाद में इसने 12 कार उठाएंगा eine property नहीं और डाला है तो यह प्लेयर की प्रोपटी है यहां सद अधिल कर लिया है इसके प्लेयर कार का उंभी हिंगा कि बीडिकोchlी से प्लेयर का रित है तो अभी ये प्लेयर का हो गया action और कुछ action करना है नहीं कर रहा है तो उसके बाद में action खतम तो अभी यहाँ पर bidding चालो ओ ओ 1, 2, 3 मैंने 3 दाली हूँ, ये प्लेयर ने 4 दाला और ये प्लेयर में 4 दाले तो मैं तो ये गेम से बाहर होगे मतलब ये बीड में नहीं ले सकती अभी लेकिन अभी दो प्लेयर ने दोनों 4 दाले तो अभी होगा क्या अभी वापस से दोनों प्लेयर और और पैसा लगाएंगे इस काड को खरिदने के लिए तो वापस से 1,2,3 स्टार्ट करेंगे और ये पैसा चले जाएगा ये प्लेयर के हाथ में लेकिन सपोज दूसरे सीन में कि यहां पर 4 था ये भी 4 था सपोज अगर दोनों ने से वापस से उतारते हैं 1,2,3 इसने भी 1 इसने भी 1 मतलब इसका भी 4 है इसका 5 इसका भी 5 होगे इसका भी 5 होगे तो ऐसी सिटुएश सब्सक्राइब होगी अभी डाइक अभी मेरा टन फिर से चलो तो गाइस इसी तरह से गेम आपको खेलता ही जाना है अलगला सिटुएशन आईगा इसका जो तो आई होप आपको गेम अच्छी तरह से समझ में आया हो अगर आप इसके बाद अगर आपको फिर भी कुछ भी डाउट गेम से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो इसका जो बहुत ही जल्द और एक इसका जो वीडियो आएगा गेम प्ले का तो हम वो गेम प्ले का वीडियो भी ज़रूर बनाएंगे I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो समझ में आया हो make sure वीडियो को लाइक केजे share केजे और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर केजे इसी तरह के और भी अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए थाइंक्स पर वाचिंग